आज की इस कक्षा में हम परिमेय संख्याओं के विभाजन के गुण के बारे में जानेंगे। पहला गुण है संवृत गुण, अर्थात क्लोजर प्रॉपर्टी। इसे एक उदाहरण की सहायता से इसे समझने की कोशिश करते हैं। एक परिमेय संख्या ले रहे हैं तीन बटा सात भाग माइनस पाँच बटा चार। इसे हल करेंगे। तीन बटा सात गुना माइनस चार बटे पाँच। ये ऊपर में माइनस था पाँच के साथ, जब यहाँ हम गुना कर रहे हैं तो ये उलट के ऊपर और वो हर ऊपर चला जा रहा है और अंश नीचे, लेकिन आ, मानक रूप में हमारा माइनस ऊपर ही रहता है। तो ये हो गया माइनस बारह बटे पैंतीस। अब एक और उदाहरण लेते हैं, तीन बटा सात भाग शून्य बटा चार बराबर तीन बटा सात गुना चार बटा शून्य। यहां हम देख रहे हैं कि शून्य हर में है, चार बटा शून्य, तो ये जो चार बटा शून्य है यह अपरिभाषित है, अतः ये पूरा अपरिभाषित हो गया। तो हम देख रहे हैं कि हमने यहाँ एक परिमेय संख्या लिया, भाग दूसरी परिमेय संख्या लिया, तो इसका जो रिजल्ट आया यह भी परिमेय संख्या है। लेकिन इस केस में हम देख रहे हैं जब हम भाग कर रहे हैं शून्य बटे चार से, यानी शून्य से, तो ये अपरिभाषित हो रहा है, यह अपरि, ये परिमेय संख्या नहीं आ रहा है। तो इससे क्या निष्कर्ष निकलता है कि अगर दो परिमेय संख्याएं, संख्याओं का भाग करेंगे तो हमें परिमेय संख्या प्राप्त होता है।
लेकिन उसी स्थिति में जब आ, ये जो भाजक है वो शून्य ना हो, इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं जनरलाइज फॉर्म में। अतः किन्हीं किन्हीं दो परिमेय संख्याओं ए बटा बी तथा सी बटा डी के लिए ए बटा बी भाग सी बटा डी भी एक परिमेय संख्या है। यदि केवल और केवल c is not equal to zero, अर्थात ये c zero नहीं होना चाहिए। दो परिमेय संख्या हम a बटा b और c बटा d लेते हैं तो इससे जो भागफल आता है वो एक परिमेय संख्या ही होगा, बशर्ते c शून्य नहीं होनी चाहिए। अगर c शून्य हो गया तो ये परिमेय संख्या नहीं होगा और उस परिस्थिति में ये संवृत्त नहीं होगा। अगर c zero नहीं है तो परिमेय संख्याओं का विभाजन संवृत्त के अंतर्गत होगा। परिमेय संख्याओं के विभाजन का दूसरा गुण है क्रम विनिमय गुण। आइए इसे भी उदाहरणों की सहायता से समझते हैं।
दो बटा तीन भाग माइनस पाँच बटा सात। इसे हल करते हैं। दो बटा तीन गुना माइनस सात बटे पाँच, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस चौदह बटे पंद्रह। अब इन दो परिमेय संख्याओं का जो क्रम था इसे हम बदल दे रहे हैं, अर्थात इसे पहले लिख रहे हैं माइनस पाँच बटा सात और इसे बाद में लिख रहे हैं दो बटा तीन को। तो इसे हल करते हैं हम, माइनस पाँच बटा सात गुना तीन बटा दो, तो ये हमारा आ गया माइनस पंद्रह बटे चौदह। तो हम देख रहे हैं जब दो परिमेय संख्याओं का हम विभाजन कर रहे हैं तो क्रम बदलने पर क्या हो रहा है कि भागफल अलग हो जा रहा है, है ना? तो इसका अर्थ ये है कि हम जनरलाइज फॉर्म में इसे हम लिख सकते हैं ए बटा बी भाग सी बटा D is not equal to C बटा डी भाग ए बटा बी। अर्थात क्रम जब हम भाग का बदल दें तो उसका रिजल्ट सेम नहीं आएगा, एक नहीं आएगा। इसे शब्दों में हम इस तरह से लिख सकते हैं, अतः परिमेय संख्याओं के लिए विभाजन क्रम विनिमय नहीं है। आप भी कुछ और उदाहरण लेके इसे और सत्यापित कर सकते हैं। परिमेय संख्याओं के विभाजन का तीसरा गुण है साहचर्य गुण, अर्थात एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। इसे भी हम उदाहरण की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं। दो बटा तीन भाग ब्रैकेट माइनस तीन बटा चार भाग पाँच बटा सात।
तो यहाँ हम इसे हल कर रहे हैं, दो बटा तीन भाग, पहले ब्रैकेट वाली क्रिया क्रिया हम करते हैं। तो ये होगा माइनस तीन बटा चार गुना सात बटे पाँच इसकल टू दो बटा तीन भाग, ये गुना हो जाएगा माइनस इक्कीस और ये बटा बीस। अब यहाँ हो जाएगा दो बटा तीन गुना बीस बटा माइनस बीस बटा, मानक रूप में माइनस हमेशा ऊपर होता है बटा इक्कीस। तो ये इसकल टू हो गया माइनस चालीस बटा तिरसठ। तो इस तरह से हमने एसोसिएट किया है इन तीन परिमेय संख्याओं का को। तो हमारा यहाँ आंसर आ रहा है माइनस चालीस बटा तिरसठ। अब हम इन्हीं तीन परिमेय संख्याओं का ग्रुप दूसरे तरह से ग्रुपिंग करते हैं, यानी दूसरे तरह से एसोसिएट करते हैं। दो बटा तीन भाग माइनस तीन बटा चार, इसे हम ब्रैकेट में इस बार लेते हैं, भाग पाँच बटा सात। तो इस ब्रैकेट वाली क्रिया को हम पहले करते हैं, तो दो बटा तीन गुना माइनस चार बटा तीन। मैंने पहले भी किया था, कहा था कि ये मानक रूप में माइनस हमेशा यहाँ परिमेय संख्या में ऊपर में ही रहता है, भाग पाँच बटा सात। तो ये हमारा आ गया माइनस एट माइनस एट बटा ये नाइन या नौ। तो यहाँ पर हो जाएगा गुना सात बटे पाँच। तो ये आ जा रहा है हमारा माइनस छप्पन फिफ्टी सिक्स बटे पैंतालीस। तो हम देख रहे हैं कि जब हम ग्रुपिंग अलग तरह से करते हैं, अर्थात इन तीन परिमेय संख्याओं को अलग तरह से एसोसिएट करते हैं, तो हमारा रिजल्ट अलग अलग आ जा रहा है। यहाँ आ जा, पहले में आया मेरा माइनस चालीस बटे तिरसठ और दूसरे में माइनस छप्पन बटे पैंतालीस। इसे जनरलाइज फॉर्म में हम ऐसा लिख सकते हैं, ए बटा बी भाग सी बटा डी भाग ई बटा एफ, ये bracket close, is not equal to A बटा बी भाग सी बटा डी, ये ब्रैकेट भाग ई बटा एफ। और इसे शब्दों में हम इस तरह से व्यक्त कर सकते हैं। अतः परिमेय संख्याओं के लिए विभाजन साहचर्य नहीं है। अर्थात साहचर्य का नियम परिमेय संख्याओं के विभाजन में लागू नहीं होता है। परिमेय संख्याओं के गुणात्मक तत्समक अर्थात मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। आइए हम इसे कुछ उदाहरणों की सहायता से समझते हैं कि क्या होता है परिमेय संख्याओं का गुणात्मक तत्समक। माइनस दो बटा पाँच, इसे अगर हम एक से गुना करते हैं तो वह संख्या फिर वही रह जाती है, अर्थात माइनस दो बटे पाँच। अगर इसका हम क्रम बदल देते हैं, एक घटा घटाओ माइनस दो बटे पाँच, तो भी वही आता है। अर्थात एक से गुना हम करते हैं माइनस दो बटे पाँच को तो संख्या वही रह जाती है, अर्थात माइनस दो बटे पाँच। एक और उदाहरण लेते हैं, तीन बटा दो गुना एक, तो ये फिर वही रह जाती है तीन बटा दो, इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं आता है। इसका क्रम बदल के भी देख लेते हैं, एक गुना तीन बटा दो, फिर भी वही आ रहा है। इस तरह से देख रहे हैं एक संख्या हमें मिल रही है एक, जिससे गुना करने पर परिमेय संख्या का मान नहीं बदलता है, वह वही रह जाता है। अतः इसे हम जनरलाइज फॉर्म में इस तरह से भी लिख सकते हैं, ए बटा बी गुना एक और बराबर ये हो जाएगा ए बटा बी। अतः एक परिमेय संख्याओं के लिए परिमेय संख्याओं के लिए गुणात्मक तत्समक है। गुणात्मक तत्समक है। तो हम देख रहे हैं एक क्या है, गुणात्मक तत्समक है। इससे किसी भी परिमेय संख्याओं को अगर हम गुणा करेंगे तो उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। परिमेय संख्याओं के गुणात्मक प्रतिलोम अर्थात व्युत्क्रम, और इंग्लिश में इसे कहते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या रेसिप्रोकल। आइए इसे हम समझते हैं ये क्या होता है। एक परिमेय संख्या हम लेते हैं तीन बटा आठ। अब हम इसे ऐसी संख्या से गुना करना चाहते हैं कि हमारा आ, मान आ जाए एक, अर्थात तीन बटे आठ को हम कौन सी संख्या से गुना करें कि इसका मान हमारा एक आ जाए, गुणात्मक तत्समक आ जाए। एक क्या है, गुणात्मक तत्समक। एक और उदाहरण लेते हैं, माइनस चार बटा पाँच। अब इसे भी हम कौन सी संख्या से गुना करें कि इसका जो रिजल्ट आए वो एक अर्थात गुणात्मक तत्समक आ जाए। तो स्पष्ट रूप से हम देख रहे हैं कि अगर हम इसे आठ बटा तीन से गुना करें, तीन बटे आठ को, तो हमारा गुणनफल एक आएगा। और यहाँ माइनस चार बटे पाँच को हम माइनस पाँच बटे चार से गुना करें तो हमारा रिजल्ट एक आएगा। अतः ये तीन बटे आठ के लिए आठ बटे तीन गुणात्मक प्रतिलोम या व्युत्क्रम या मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या रेसिप्रोकल कहलाएगा। ठीक इसी तरह माइनस चार बजे चार बटे पाँच के लिए माइनस पाँच बटे चार गुणात्मक प्रतिलोम, व्युत्क्रम या मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या रेसिप्रोकल कहलाएगा। दूसरी बात, तीन बटे आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटे तीन है और आठ बटे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम पुनः तीन बटे आठ है। इसे हम शब्दों में इस तरह से लिखते हैं। अतः प्रत्येक परिमेय संख्या, प्रत्येक परिमेय संख्या ए बटा बी, ए बटा बी का गुणात्मक प्रतिलोम बी बटा ए होता है। और एक महत्वपूर्ण चीज और हमें याद रखना है, किंतु शून्य का कोई गुणात्मक प्रतिलोम नहीं होता है। गुणात्मक प्रतिलोम नहीं होता है, इसे याद रखना है। एक बार फिर से दोहराते हैं, तीन बटे आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटे तीन होगा और आठ बटे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम तीन बटे आठ होगा। दूसरी चीज, गुणात्मक प्रतिलोम को ही हम व्युत्क्रम भी बोलते हैं। इंग्लिश में भी इसके दो नाम हैं, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स और रेसिप्रोकल।